जय माता दी, जय माँ कामाख्या, देव राधा ट्रस्ट, सत्यवाणी चैनल। हमें भगवान से क्या मांगना चाहिए? बहुत बड़ा ज्वलंत प्रश्न है हमारे सामने कि हमें भगवान से क्या मांगना चाहिए। कामाख्ये वरदे देवी नीलपर्वतवासिनी तम देवी जगतमाता योनि मुद्रे नमस्तुते। कामाख्ये काम संपन्ने कामेश्वरी हर प्रिय काम नाम देही में नित्यम कामेश्वरी नमस्तुते। कामदे काम रूपस्ते सुभगे सुरसेविते करोमि दर्शन देव्यम सर कामार सिद्धयेत। ओम महेशानी महामाये चामुंडे मुंडमालिनी आयु आरोग्य ऐश्वर्य देही में देवी परमेश्वरी। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सदा नमस्तुते। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वासाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। हमें भगवान से क्या मांगना चाहिए? और मांगे तो क्या भगवान आपको दे देंगे? क्या ईश्वर आपका गुलाम है जो आप मांगोगे और वो दे देंगे? और क्या भगवान हमारे सस्ते सौदे के लिए बैठे हुए हैं? अधिकांशतः मनुष्य मंदिर इसलिए जाता है, केवल मांगने के लिए जाता है कि मेरी सर्विस लग जाए, मैं परीक्षा में पास हो जाऊँ, मेरा ट्रांसफ़र हो जाए, मेरे यहाँ लड़का पैदा हो जाए, मेरा मकान बन जाए। तो हमेशा एक मनुष्य माँगता ही रहता है भगवान से। और हमारी कुछ इच्छा हमारे पिछले जन्म के प्रारब्ध कर्म, संचित कर्म के पुण्य कर्मों की वजह से <clears throat> पूरी हो जाती है और कुछ रह भी जाती है। मतलब मनुष्य कितना लालची है कि बोलता है कि एक किलो मिठाई चढ़ाऊँगा तो मेरा यह काम बन जाना चाहिए जो लाखों रुपए का होता है। तो भगवान इतने सस्ते हैं कि एक किलो मिठाई पाँच छह सौ रुपए की, उसमें आप एक लाख, दो लाख का काम करा लोगे।
हमारे शास्त्र पुराणों में लिखा है कि संतों ने, महापुरुषों ने कहा है कि भगवान से क्या मांगा जाए, परंतु ये मनुष्य उन शास्त्रों का पाठन ही नहीं करता, शास्त्रों को पढ़ता ही नहीं है। किसी किसी के यहाँ तो घर में एक पीढ़ी दो पीढ़ी निकल गई, कभी उनने न रामायण जी खोल के देखी, न भागवत जी खोल के देखी, न गीता जी खोल के देखी, जो हिंदू सनातन धर्म की रीढ़ की हड्डी है, परंतु उन्होंने कभी इनको पढ़ने की कोशिश ही नहीं की, और न अपनों ने पढ़ा और न अपने बेटों बेटियों को बोला कि कभी तुम पढ़ो। तो उन्हें यह ज्ञान कहां से मिलेगा कि भगवान से क्या मांगना चाहिए, क्योंकि ये चीज तो शास्त्रों में लिखी हुई है कि भगवान से क्या मांगना चाहिए। तो रामचरितमानस यानी रामायण जी, उसमें तुलसीदास जी ने नारद जी की एक कथा का वर्णन किया है और उसमें कहा है कि एक बार नारद जी विष्णु जी के पास उनका रूप मांगने के लिए गए। कितनी बड़ी बात हो गई, विष्णु जी जैसे हैं वैसा मैं बन जाऊं, वैसा रूप मांगने के लिए गए। लेकिन नारद जी भगवान से कहते हैं कि हे नाथ, जिस तरह मेरा हित हो आप वही शीघ्र कीजिए, यानी जिसमें मेरा भला हो जाए आप वह काम करिएगा। तो बस भगवान ने यही मांगो भगवान से कि प्रभु जिस तरह से आपके इस दास का भला हो सके वह काम कर देना। अगर हमें सांसारिक वस्तु की कामना नहीं है तो भगवान से क्या मांगना चाहिए? बार बार वर मांगहूं हरसि देहु श्री रंग, पद सरोज अन भगति सदा सत्संग। कि न मैं आपसे बार बार यही वरदान माँगता हूँ, बार बार वर मांगूं। मैं आपसे यही वर माँगता हूँ कि मुझे आपके चरण कमलों की अचल भक्ति दो और आपके भक्तों का सत्संग सदा प्राप्त हो। हे लक्ष्मीपते, हर्षित होकर मुझे यह दीजिए। हर भगवान से भगवान की कृपा मांगना है, क्योंकि भगवान की कृपा में सब कुछ आ जाता है। कृपा शब्द कहने में बहुत छोटा है, लेकिन इसमें गहराई बहुत है। और सबसे बड़ी बात, भगवान से और कुछ क्यों मांगे? हम भगवान से भगवान को ही मांग लो। जब मांगने ही जा रहे हो तो भगवान से भगवान को ही मांग लो, क्योंकि जब भगवान ही हमारे हो जाएँगे तो शेष कुछ बच ही नहीं सकता है। जिस प्रकार अर्जुन ने श्री कृष्ण जी को ही मांग लिया तो उसके पास कोई शेष बचा ही नहीं, क्योंकि उनके पास देने के लिए जो चीज थी सब कुछ तो उसी की हो गई। उनका प्रेम, उनकी कृपा निरंतर हम पर बरसती रहे। सच बात तो यह है कि मनुष्य को भगवान से मांगते ही नहीं आता है, क्योंकि भगवान से यदि हम कुछ मांगते हैं तो घाटे का सौदा हो जाता है। वो देना कुछ और चाह रहा है, हम कुछ और मांग बैठते हैं। मान लो हम भगवान से एक लाख रुपए मांगते हैं और भगवान हमें एक करोड़ रुपए देना चाहता हो तो हो गया घाटे का सौदा। मतलब एक कहानी और यदि आप शास्त्र में जाए तो श्री सुदामा जी की कहानी की ओर ध्यान दे लें कि उनके जीवन का दर्शन करो, आप सब समझ में आ जाओगे कि उनने भगवान जी से कुछ मांगा ही नहीं, तो भी भगवान ने उनको एक छोटी सी झोपड़ी के बदले महल दे दिया। मतलब आपको समझाने के लिए एक कहानी और प्रस्तुत कर सकते हैं कि एक बार एक राजा बाजार में घूमने के लिए निकला। रास्ते में उसके कुर्ते का बटन टूट गया।
उसने सैनिकों से कहा कि तुम लोग जाओ और दर्जी को लेकर के आओ। सैनिक गए और दर्जी को लेके आ गए। दर्जी ने कुर्ते का बटन उसी वक्त लगा दिया। अब राजा ने कहा कि कितने पैसे हुए? दर्जी ने सोचा कि मेरा तो केवल धागा लगाए, बटन भी राजे का था, सिर्फ़ मेहनत और धागा लगाए, कुर्ता भी राजा का है, बटन भी राजा का है, मैं राजा से क्या मांगू? उसने कहा कि महाराज, मुझे इसका दाम नहीं चाहिए। तो राजा फिर कहता है कि तुम्हें कुछ न कुछ तो लेना चाहिए, बताओ कितना दाम हुआ। अब दर्जी सोच में पड़ गया। उसने बोला कि यदि मैं राजा से एक रुपया लेता हूँ तो ठीक रहेगा। फिर वो सोचता है कि नहीं नहीं, अगर मैंने राजा से एक रुपया भी लिया तो राजा को लगेगा कि मैं सबसे एक रुपया लेता हूंगा, और उस समय एक रुपये का बहुत बड़ा महत्व होता था, तो राजा मुझे दंड भी दे सकता है, क्योंकि एक बटन लगाने का, सिर्फ धागा लगाने का एक रुपया नहीं हुआ करता था। तो उसने राजा से कहा कि राजन, आप जो भी हो अपनी इच्छा से देना चाहे वो दे दो। तो राजा ने सोचा कि ये तो मेरी प्रतिष्ठा का सवाल है, मान सम्मान का सवाल है कि एक राजा का बटन लगाया है। तो उन्होंने दर्जी को दस स्वर्ण मुद्राएं दे दी। अब जरा सोचिए यहां पे कि कहां तो वो दर्जी एक रुपया मांगने में भी हिच हिचा रहा था, शंका हो रही थी उसे कि एक रुपया भी मांगू या न मांगू, और कहां पर उसे दस सोने की स्वर्ण मुद्रा राजा ने दे दी। इसलिए भगवान पे विश्वास रखो, भगवान में विश्वास रखो, वो जो हमें देगा अच्छा ही देगा। यानी कहने का अर्थ है भगवान से ये सांसारिक भौतिकवादी चीजें मत मांगो, सामसा भगवान से आध्यात्मिक चीज मांगो, जो जो अक्षय होती है, जो कभी क्षय नहीं हो सकती है, वो चीज मांगना चाहिए कि है भगवान आपकी हमारी संबंध बने रहे, अचल अविरल भक्ति हमें प्रदान करो। बार बार वर मांगहूं हर्षि देहु श्री रंग, पद सरोज अनपायनी भक्ति सदा सत्संग।
तो इस प्रकार से ईश्वर से कभी ये मत कहो कि मैं सौ रुपये चढ़ा दूँगा तो ये दे दूँ ना मेरे को, ये एक किलो मिठाई चढ़ा दूँगा तो मुझे दे दो। भगवान की इच्छा कुछ और ही हो सकती है जो आपके <coughs> स्वयं के साथ साथ पूरे परिवार की खुशियाँ हो सकती है। इसलिए भगवान से अविरल अचल भक्ति की कामना करना चाहिए। जय जय सिया राम। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो नारायणाय। ओम नमो नारायणाय। ओम नमो नारायणाय। ओम नमो नारायणाय। यदि किसी मनुष्य को पूरा संपूर्ण बजरंग बाण चाहिए तो वह देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल के जो व्हाट्सएप नंबर है उनसे यह प्राप्त कर सकता है, क्योंकि वर्तमान में जो बजरंग बाण आपको किताबों में छपा हुआ मिलता है वह बजरंग बाण में कम से कम 10 से 12 लाइनें हटा दी गई है। हमें पुराना कल्याण जो कम से कम 60 साल पुराना था, उस कल्याण में पूरा संपूर्ण बजरंग बाण छपा हुआ मिला है। वह बजरंग बाण हमने आपके लिए व्हाट्सएप के माध्यम से टाइप कराया है। तो यदि आप उसका बजरंग बाण का जो संपूर्ण बजरंग बाण है उसको पढ़कर के यदि लाभ उठाना चाहते हो तो देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल के जो व्हाट्सएप नंबर हैं seven six four nine eight six two seven one two और seven nine eight seven two three seven double eight five, इन नंबर पर आप व्हाट्सएप के माध्यम से अपना नाम अवश्य बता दें, पता अवश्य बता दें और पूरा संपूर्ण बजरंग बाण को प्राप्त कर सकते हो। जय माता दी, जय मां कामाख्या।